Welcome our YouTube channel GS with Ashu. दोस्तों, बिहार प्रधान शिक्षक के लिए डीएलएड से संबंधित प्रश्नों को देखने वाले हैं इस वीडियो में। इसमें सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट आने की संभावना सबसे अधिक है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, अधिगम की मात्रा मुख्य रूप से निर्भर करती है। अधिगम की मात्रा मुख्य रूप से निर्भर करती है छात्रों की अभिप्रेरणा पर। अगला प्रश्न है, एक शिक्षक वास्तव में तब तक नहीं पढ़ा सकता जब तक कि वह खुद नहीं सीख रहा है, यह दृष्टिकोण किसके द्वारा व्यक्त किया गया है? यह दृष्टिकोण व्यक्त किया गया है रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। अगला प्रश्न है, अवलोकन अधिगम का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? अवलोकन अधिगम का सिद्धांत दिया गया था बंडूरा के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, दीवा स्वप्न नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? दीवा स्वप्न नामक पुस्तक लिखी गई है गिजू भाई बधेका के द्वारा। अगला प्रश्न है, सच्चे शिक्षण का सिद्धांत कुछ भी नहीं सिखाया जा सकता के रूप में किसके द्वारा दिया गया था? तो दोस्तों, सच्चे शिक्षण का सिद्धांत कुछ भी नहीं सिखाया जा सकता के रूप में दिया गया था श्री अरबिंदो के द्वारा। अगला प्रश्न है, सहकर्मी समूह सदस्यता को निम्न में से किस अवस्था के दौरान अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है? तो दोस्तों, वह अवस्था है किशोरा अवस्था। सहकर्मी समूह सदस्यता को किशोरा अवस्था के दौरान अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार बच्चे के विकास के किस चरण में संज्ञानात्मक क्षमता के रूप में प्रतिवर्तिता की अवधारणा को दिखाया जाता है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अगला प्रश्न है, 19वीं शताब्दी के अंत में किस दार्शनिक ने जानवरों के साथ अपने प्रयोगों के परिणामस्वरूप अधिगम के नियम तैयार किए?
तो दोस्तों वह दार्शनिक हैं Edward Thorndike, option number C. अगला प्रश्न है, कक्षा संवाद को अनिवार्य रूप से निम्न में से कैसा होना चाहिए? कक्षा संवाद को अनिवार्य रूप से होनी चाहिए सहानुभूति वाला। अगला प्रश्न है, शिक्षण की मॉन्टेसरी प्रणाली है। शिक्षण की मॉन्टेसरी प्रणाली है बच्चे पर केंद्रित। अगला प्रश्न है, पड़ोस के विद्यालयों के विचार की वकालत किसके द्वारा की गई थी? पड़ोस के विद्यालयों के विचार की वकालत की गई थी भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ के द्वारा। अगला प्रश्न है, बुनियादी शिक्षा का विचार किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? बुनियादी शिक्षा का विचार प्रतिपादित किया गया है महात्मा गांधी जी के द्वारा। अगला प्रश्न है, दृष्टि क्षीणता वाला एक बच्चा किसकी मदद से अधिगम को अधिकतम करता है? दृष्टि क्षीणता वाला एक बच्चा श्रवण प्रणाली से अधिगम को अधिकतम करता है। अगला प्रश्न है, सीसीई के मूल्यांकन की प्रक्रिया किसके द्वारा लाई गई है? तो दोस्तों सीसीई के मूल्यांकन की प्रक्रिया लाई गई है आरटीई 2009 के द्वारा। अगला प्रश्न है, शारीरिक वृद्धि और विकास को क्या कहा जाता है? शारीरिक वृद्धि और विकास को कहा जाता है परिपक्वन। अगला प्रश्न है, सृजनात्मकता को बढ़ावा देने के लिए एक शिक्षक को अपने छात्रों को डैश रखना चाहिए। सृजनात्मक को बढ़ावा देने के लिए एक शिक्षक को अपने छात्रों को कार्य केंद्रित रखना चाहिए। अगला प्रश्न है, एक प्रभावी शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या है? एक प्रभावी शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण गुण है एक अच्छा प्रेरक। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति किसी कौशल को प्रभावी तरीके से कैसे सीख सकता है?
एक व्यक्ति किसी कौशल को प्रभावी तरीके से सीख सकता है अभ्यास करके। अगला प्रश्न है, विद्यालय प्रणाली में पढ़ाई गई सामग्री का पूर्ण समुच्चय क्या कहलाता है? तो दोस्तों यह कहलाता है अध्ययन सूची, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, गांधी जी की बुनियादी शिक्षा डैश के शैक्षिक समायोजन से बहुत प्रभावित थी। गांधी जी की बुनियादी शिक्षा आदर्शवाद के शैक्षिक समायोजन से बहुत प्रभावित थी। अगला प्रश्न है, कौन सा एक बाह्य कारक है जो एक बालक की वृद्धि और विकास को प्रभावित करता है? तो दोस्तों वह बाह्य कारक है भौतिक पर्यावरण, जो एक बालक की वृद्धि और विकास को प्रभावित करता है। अगला प्रश्न है, कक्षा संवाद के तत्वों का अनुक्रमिक क्रम क्या है? कक्षा संवाद में तत्वों का अनुक्रमिक क्रम है जागरूकता, फिर रुचि, फिर मूल्यांकन, फिर ज्ञान। अगला प्रश्न है, छात्रों के सही मूल्यांकन के लिए निम्नलिखित में से किस पद्धति का उपयोग किया जाना चाहिए? छात्रों के सही मूल्यांकन के लिए निरंतर मूल्यांकन पद्धति का उपयोग किया जाना चाहिए। अगला प्रश्न है, शिक्षक का पहला कर्तव्य डैश के प्रति है। शिक्षक का पहला कर्तव्य छात्रों के प्रति है। अगला प्रश्न है, गणित सीखने में कठिनाई को कहा जाता है। गणित सीखने में कठिनाई को कहा जाता है dyscalculia, option number A. Thank you.